हेलो फ्रेंड्स, आज हम बची हुई रोटी सब्ज़ी से बहुत ही स्पेशल नाश्ता बनाने वाले हैं, जिसे आप छोटी मोटी भूख के लिए कभी भी बना सकते हैं और बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को पसंद आएगी। तो चलिए फटाफट बनाना शुरू करते हैं इसे। तो इसके लिए मैंने ये लंच टाइम में मैंने आलू मटर और टमाटर की रस्सेदार सब्ज़ी बनाई थी, वो ले ली है। पहले हम इन सबको मैश कर लेंगे अच्छे से अच्छे से इसका पेस्ट बना लेंगे। मैं इसमें एक्स्ट्रा कोई स्पाइसेस नहीं डाल रही हूँ, आप चाहें तो डाल लें अगर चटपटा बनाना हो तो। अब मैंने रोटी का बचा हुआ आटा ले लिया है, इससे हम रोटी बनाएँगे, बस नॉर्मल रोटी से पतली रोटी बनाएँगे। ये देखिए पेड़ा ले लिया मैंने और इस पर सूखा आटा लगाएँगे। अब इसे बेल लेंगे नॉर्मल रोटी से पतला। ये देखिए अब हम इसको सेंटर में से चार कट कर लेंगे, प्लस का निशान कर लेंगे जिससे इसके चार कट हो जाएँगे। बेसिकली हमें इसके ट्रायंगल बनाने हैं। अब हम इन पे डॉट डॉट कर लेंगे ताकि ये ऑयल में जाके फूले नहीं और खस्ता से फ्राई हो। तो फ्रेंड्स, अगर आपको recipe पसंद आ रही हो तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट करके भी बताएँ कौन सी सिटी से मेरा वीडियो देख रहे हैं और अगर कोई recipe देखना चाहते हैं तो वो भी बताएँ, मैं ज़रूर ट्राई करूँगी बनाने की। अब हम ट्रायंगल के किनारे पे पानी लगा लेंगे। हमें इसका आइसक्रीम कॉर्न की तरह कॉर्न बनाना है। मेरे पास वैसे मोल्ड है इसका, लेकिन मैं आज मोल्ड काम में नहीं ले रही हूँ क्योंकि सबके पास मोल्ड नहीं होता है, तो मैं ये इजी वे में बनाना बता रही हूँ आपको। अब किनारी को अच्छे से सील कर लेंगे हम, अंगुली की मदद से अच्छे से प्रेस करते हुए सील कर लें ताकि ये खुले नहीं। ये देखिए ऐसे ही सारे बना के हम इनको फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए ऑयल मीडियम हॉट होना चाहिए, फ्लेम भी मीडियम टू लो होनी चाहिए। तो पहले हम चिमटे की मदद से इसमें अंदर की तरफ ऑयल भरेंगे ताकि ये अंदर से कच्चा ना रहे। फिर हम इसको फ्राई करने के लिए कढ़ाई में डाल देंगे। हाथों का ध्यान रखते हुए ये काम करें फ्रेंड्स, और इसे एकदम कुरकुरा होने तक फ्राई कर लें। मैंने मीडियम ही रखा है, आपको ज़्यादा कुरकुरा चाहिए तो आप इसको ज़्यादा फ्राई करें। अब हम इसको उल्टा करके ऑयल निकाल लेंगे इसमें से। ऐसे ही बाकी के भी फ्राई कर लेंगे। ये देखिए सेकंड भी फ्राई करके दिखा रही हूँ मैं। अब फ्राई होने के बाद हम इनमें जो हमने फिलिंग तैयार करके रखी है ना, वो फिलिंग हम इनमें भर लेंगे। आप ये किसी भी सब्जी के साथ बना सकते हैं और बच्चे तो बड़े चाव से खा लेंगे इसे, बड़े भी खा लेंगे। जो सब्जी नहीं खाते हैं, पसंद नहीं करते हैं, उस सब्जी से आप ये बना के दीजिए, वो बड़े चाव से खा लेंगे। तो देखिए ऐसे ही मैं और भी फिल कर लेती हूँ।
और इनको डेकोरेट करने के लिए मैंने टमाटर सॉस ले लिया है, धनिया की हरी चटनी ले ली है और नमकीन भुजिया ले ली है। तो पहले किनारी पे हम हरी चटनी लगाएंगे और अब इसके ऊपर भुजिया लगा लेंगे। चटनी और सॉस की मदद से भुजिया अच्छे से चिपक जाएंगे किनारी पे। ये देखिए, ऐसे ही मैं सॉस वाला भी करके दिखा देती हूँ। किनारी पे सॉस लगाएंगे और फिर भुजिया कोट कर लेंगे। तो देखा ना कितना आसान है इनको बनाना, ऐसे ही सारे तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे इजी वे में बने हुए बची हुई रोटी सब्जी का नाश्ता तैयार है। तो आपको ये recipe कैसी लगी फ्रेंड्स, कमेंट करके बताना ना भूलें और आप भी इसे बनाएं और गर्मा-गर्म ही इसे सॉस या चटनी के साथ इंजॉय करें। Thank you.